Hey there, ninth class students. Hello, how are you all? Enjoying studies with us? We have given you unseen passages 20 mark reading section and today I am here with grammar. Grammar में क्या होने वाला है? Punctuation, articles, tenses, reported speech, voice, conjunction, preposition, modal, subject verb agreement, by Vijay Kumar, by Vijay Kumar, by Vijay Kumar, इन पीछे इन सब के लगा दीजिए और यूट्यूब का यूट्यूब के सर्च बार पे लिख दीजिए, आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। बिल्कुल पिछले पाँच सालों के सोल्व किए हुए भी मिल जाएंगे आपको, नौवीं दसवीं के। बिल्कुल फ़र्क नहीं होता है ज़्यादा डिफ़िकल्टी लेवल का। तो यदि आप नौवीं दसवीं के भी तो इनको आपने ज़रूर करना है, ग्रामर सबके लिए है ये, ठीक है। तो देखिए किस तरह के क्वेश्चन आते हैं ग्रामर में, आपको बता देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर जरूर कर देना। तो आइए सोल्व करते हैं आपके लिए ग्रामर के टेन मार्क्स। बारह आएंगे, दस आपको करने होंगे और सारे एमसीक्यू रहने वाले हैं। बीस नंबर का जो एमसीक्यू आना है, दस नंबर की ग्रामर सारी एमसीक्यू कर दी गई है। पांच अनसीन पैसेज पहले वाले क्वेश्चन में एमसीक्यू हैं, दूसरे में फिर से पांच एमसीक्यू हैं, तो पांच एमसीक्यू पहले अनसीन के, पांच एमसीक्यू दूसरे के और दस ग्रामर वाले। बीस नंबर का तो एक एक, एक पक्का ही हो गया है आपका, ठीक है। तो you can score maximum this year, hundred on hundred. तो चलिए करते हैं सॉल्व, किस तरह का डिफिकल्टी लेवल रहेगा देखिए आप।
टेंस पर पहला पूछा गया है, देखिए last Monday I dash at home. Last आ गया, जहां लास्ट आ जाए वहां पर क्या लगाना है आपने, सिंपल पास्ट बनाते हुए वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। हर सेंटेंस में एक क्लू दिया होगा, आपने उसको पहचान लिया तो समझो आपको हल भी आ गया, ठीक है। पहले मर्ज़ को पहचानना है, फिर दवाई देनी है। चार टैबलेट में से सही टैबलेट उठानी है। Last Monday I stay stayed stayed at home, second form, second form कहाँ है, ये है, हैव स्टेड नहीं, ठीक है, हैड स्टेड नहीं। My mother rarely dash sleep in day time. My mother rarely, जो रेयरली है ना ये क्लू है, ये होता है सिंपल प्रेजेंट में, रेयरली, जनरली, डेली, हम्म, तो ये जहाँ पर आ जाए वहाँ पर सिंपल प्रेजेंट बनाना है, जहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगता है, जो डिपेंड करता है सब्जेक्ट पे। यहाँ पर सब्जेक्ट माई मदर है, थर्ड पर्सन है, तो यहाँ एस आएगा। तो my mother rarely sleeps, sleep नहीं, अगर होता माई ब्रदर्स, माई ब्रदर्स क्या हो जाता प्लूरल, तो वहाँ पर स्लीप आ जाता है। लेकिन यहाँ पर सब्जेक्ट जो है माई मदर है, अकेली है, सिंगुलर है, थर्ड पर्सन है, तो यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगेगा, तो सी यहाँ पर स्लीप्स आ जाएगा। तो ये उसकी हैबिट भी है, जब हम हैबिट की बात करते हैं तब भी सिंपल प्रेजेंट लगाते हैं। Mister K K Advani went to Delhi on Tuesday. अब ये पंक्चुएशन का है, देखो एम छोटा है, है ना, तो के के भी छोटे हैं, अडवाणी। पहले में अगर हम जाएं कि ये सही है तो यहाँ ट्यूसडे का टी छोटा है, इसलिए एलिमिनेशन मेथड अपनाते हैं हम, पहला रिजेक्ट हो गया, ठीक है।
एलिमिनेट हो गया पहला। दूसरा देखिए आप, mister K K Advani went to Delhi, Delhi का डी छोटा है, ये भी एलिमिनेट हो गया, ठीक है। Mister K K Advani went to Delhi on Tuesday, question mark क्यों लगा दिया भाई, पंक्चुएशन का क्वेश्चन है, है ना, स्टेटमेंट है ये एक। तो आप mister K K Advani went to Delhi on Tuesday full stop, ये बिल्कुल सही लग रहा है, तो डी यहाँ पर सही आ जाएगा। मिस्टर का एम बड़ा, मिस्टर के बाद फुल स्टॉप, के के एब्रीविएशन के बाद फुल स्टॉप, अडवाणी का ए बड़ा ठीक है, वेंट टू दिल्ली का डी बड़ा, ट्यूसडे का टी बड़ा, ये ठीक है। आगे मॉडल का क्वेश्चन आएगा, तो देखिए M C Q based ten है ये, टेन आपके पाँच M C Q unseen passage one में और पाँच अनसीन पैसेज टू में और दस नंबर की ग्रामर, बीस हो गए आपके ये। तो क्या आ जाएगा, Anil speak five languages, Anil will speak या Anil may speak, Anil can speak या अनिल डेयर स्पीक। तो यहाँ पर अनिल की ना एबिलिटी की बात हो रही है कि वो पांच भाषाएं बोल सकता है, यहाँ पर ब्लैंक आ जाएगा और Anil can, can C is the right answer. Voice में देखिए, she is decorating her room, अब डेकोरेटिंग है, इज लगा है तो इज एम आर जमा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगा है, यानी कि ये प्रेजेंट कंटिन्यूस है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाइए, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाइए। हर रूम, हर रूम पहले आ जाएगा, हर रूम चारों में है, अभी तक चारों ठीक हैं, A B C D. Her room is, is, is दो में है, ठीक है, हैज़ बीन हैड बीन नहीं आएंगे, तो सी डी एलिमिनेट हो गया। अब रह गया ए और बी में से सही ऑप्शन। हर रूम is being आ जाता है, ठीक है ना, क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूस है, वहाँ पर इज एम आर की जगह is being, are being है ना, एम बीइंग आ जाता है। तो हर रूम is being और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाओ डेकोरेटेड, और she हर, हर होता है तो her room is being decorated by her, तो बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। डायरेक्ट स्पीच का क्वेश्चन देखिए कैसा आएगा आपका। He said honesty is the best policy, he said if, नहीं इफ़ नहीं आएगा, ठीक है, इफ़ तो इंटेरोगेटिव में आता है, इंटेरोगेटिव तो है ही नहीं है तो ठीक है। ही आस्क्ड, आस्क नहीं है, आस्क नहीं किया है, सेड किया है, ये भी एलिमिनेट हो गया, बी भी एलिमिनेट हो गया। He said that honesty was the best policy, क्या अब नहीं है ईमानदारी सबसे अच्छी नीति, ये सदा रही है, सदा रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाली बात लागू होती है कि इसमें कोमा इन्वर्टेड कोमा हटा के हम सिर्फ दैट लगाएंगे और यूं का यूं रखेंगे, इसको बदलेंगे नहीं, चाहे he said past है और इसको वॉज में नहीं बदला जाएगा यहाँ पर, क्योंकि ये एक कहावत है, ये कभी भी इसमें वाक्य अंदर के नहीं बदलते हैं, टेंस नहीं बदलते हैं, इज़ का इज़ ही रहेगा, वॉज नहीं आएगा, इसीलिए सी ना करके हम डी को सही आंसर करेंगे। प्रेपोजिशन पर डालिए, प्रेपोजिशन बाय Vijay Kumar है ना, direct speech by Vijay Kumar, voice by Vijay Kumar, model by Vijay Kumar, YouTube के सर्च बार पे लिख के देखो, punctuation by Vijay Kumar, ninth class के 2019, 20, 21, 22, 23, पाँच सालों में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, टेंस बाय Vijay Kumar, ग्रामर के सभी टॉपिक रेडी हैं। अभी हम आ गए हैं हल करते हुए प्रेपोजिशन बाय Vijay Kumar डाल के देखिए, ही डाइड, जब हम बीमारी से मरते हैं ना तो उसके साथ ऑफ लगाया जाता है, ठीक है। ही डाइड ऑफ जॉन्डिस, ये आ जाएगा, ठीक है। डिटरमिनर में देखो, how dash sugar do you take daily, कितनी आप शुगर लेते हो। मैनी, गिन गिन के थोड़ी लेते हैं हम। सम, फ्यू, how some sugar नहीं होता कभी, how much sugar है ना, क्वांटिटी पूछी जा रही है आपसे, कितनी चीनी, ठीक है, आप हर रोज़ लेते हो, तो ये हो जाएगा। आर्टिकल बाय Vijay Kumar डालिए यूट्यूब के सर्च बार पर। He is dash man whom I trust very much. He is the man whom, कौन सा, क्योंकि ये विशेष है, कौन सा आदमी जिस पर मैं बहुत ज़्यादा विश्वास करता हूँ। ये कौन सा आदमी है, ये वही आदमी है जिस पर मैं, वही आदमी, पर्टिकुलर आदमी हो गया ये। पर्टिकुलर के लिए क्या आता है, द आता है, ए एन और नो आर्टिकल कट जाएगा। इसके बाद क्लासेस आ जाएंगे। क्लासेस में देखिए, death is inevitable, we all know it. अब दो सेंटेंस दे दिए ना आपने, इनको जोड़ना है दोनों को और एक में बदल देना है, तो क्या आ जाएगा, we all know that death is inevitable, ठीक है। यहाँ पर conjunction, my cell phone is either on the table dash in the drawer. इधर के साथ क्या लगता है, याद आया आपको जब कंजंक्शन करवाई थी, कंजंक्शन बाय Vijay Kumar, देखिए इधर के साथ और लगता है, ठीक, नहीं इधर के साथ नोर लगता है, तो इधर और, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पर बहुत सुंदर वीडियो नाइन्थ और टेंथ क्लास के लिए बनाए हैं। There dash five dogs in my colony, there is five dogs, was five dogs, were. अब वैसे तो सब्जेक्ट पर निर्भर करता है, लेकिन सब्जेक्ट जब देयर होता है तो खालिस्तान के बाद आगे क्या आ रहा है, फाइव डॉग्स, तो प्लूरल आ रहे हैं। यहाँ पर निर्भर करेगा खालिस्तान के बाद क्या है, है ना, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में, ठीक है। तो यहाँ पर वर आ जाएगा क्योंकि बाद में क्या आ रहे हैं, फाइव डॉग्स आ रहे हैं। अगर होता there was a dog in my colony तो वॉज आ जाता, ठीक है। तो इस तरह से
अब क्लियर हो गया है आपको कि ग्रामर का क्वेश्चन कैसा आएगा। इससे पहले अनसीन पैसेज के ये दो वीडियो और आज ग्रामर का भी आपको दे दिया है, तो एक तरह से थर्टी मार्क्स का हम कवर कर चुके हैं। जल्दी ही मैं आपको राइटिंग स्किल का वीडियो लेकर आने वाला हूं। मिलते हैं राइटिंग स्किल के वीडियो में, ठीक है प्यारे बच्चों। Bye, all the best, love you all.